आज एहम्दबाद रिवर फ्रन्ट पर एक हुनर हाट का सबसे बड़ा प्रदर्शनी रखा गया इस प्रदर्शनी को रखने का मुख्य ओदेश भारत सरकार की स्वदेशी दिस्तकारी सिल्पकारी आज के दोर में कहीं लुप्त होती जारी है इसी विरासत को जनाधार में बनाये रखने का भारत सरकार का ये सिसक्त अभियान चलाया गया इस पूरे कारक्रम में मुख्य अथिती के रूप में केंद्री मंत्री मुख्तार अबास नफी के हाथो इस पूरे कारक्रम की सुरुवात की गई हुनरहाट के इस प्रदर्शनी में आपको विभिन राज्यों की संस्कृती और हाथों से बनाई हुई कलाकृती देखने को मिलेगी आए देखते हैं हमारे रिपोर्टर राहूल पांडे की इस खास रिपोर्ट में कैमरामेन बिजेन रपासी के साथ रिपोर्टर राहूल पांडे रिवर फ्रंट एहमनबाद मिनिस्ट्रिया मैनाटी अफेर्स हमारे जो देश के दस्तकार हैं शिल्पकार हैं कारीगर हैं उनकी जो जानदार विरासत है उसको जानदार बनाने के मिशन के साथ काम कर रही हैं देश के अलग-अलग भागों में अलग-अलग हिस्सों में हुनरहाट के माध्यम से देश भर के दस्तकार शिल्पकार कारीगर और उनका जो सुदेशी उत्पादन है उसको मौका मिले मार्किट मिले इसके लिए हम लगातार देश के अलग-अलग हिस्सों में हुनरहाट का लगाये जा रहा हैं या लगाये जाने वाले हैं इसके माद्धम से हम जहां एक तरफ जो हजारों दस्तकार शिल्पकार हैं उनको हम रोज़गार से जोड़ते हैं वहीं उनके साथ जुड़े हुए लाखों दस्तकारों शिल्पकारों के जो साथ में सही होगी हैं उनको भी हम रोजगार और रोजगार के मौकों के साथ जोड़ना है क्योंकि हमारे देश में हर छेतर में और हर प्रांत में दस्तकारी और शिल्पकारी के एक बहुत ही मजबूत विरासत है जो कहीं न कहीं कमजोर हो रही थी लुप्त हो रही थी अगर गुजरात में देखें तो वहां पे अलग विरासत आपको मिलेगी अगर आप उत्तरप्रदेश जाएंगे बिहार जाएंगे आप करनाटक जाएंगे केरला जाएंगे हर जगा एक अलग अलग उसका सोदेशी उत्पादन का एक मजबूत पहचान रखने वाली विरासत है और इसको हमने मौका मार्किट देने के लिए लगभक तीन वर्षों से ही अभिहान चलाया है प्रदान अजीन रेन मोदी जी के नेतृत में और इसमें बहुत हमको सफलता मिली है और उसके साथ ही साथ जो दस्तकार शिल्पकार घरों पर बैठे रहते थे सुचते थे कि अगर हम कोई चीज़ बनाएंगे तो उसको खरीदने वाला कौन होगा देखने वाला कौन होगा उसको उनको बहुत प्रोसान मिला है बहुत ही उनकी होसला अवज़ाई करने आ रहे हैं इसके बाद हमारा मुमबई में हुनरहाट होने वाला है 20 दिसंबर से मुमबई में होगा हैदराबाद में जन्वरी में है शंदीगण में है और इंदौर में है लखनवू में है अलग-अलग देश के हिस्सों में लगातार हमारी क कोशिश है कि देश भर में हम जो है वो सैकड़ों हुनर हाटों के माध्यम से लाकों दस्तकारों शिल्पकारों को हम रोजगार और रोजगार के साथ जोड़ सकें